नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल हिन्दी ख़बर में। साथ मैं हूं आपके नीतू गुप्ता। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे रुला रहा है प्याज। जी हां, देशभर में प्याज के दामों में बढ़ोतरी देखने को मिली है। मुंबई की अगर बात की जाए तो 80 रुपए किलो प्याज की कीमत मुंबई में पहुंची है। दिल्ली में 60 रुपए तक प्याज की कीमत पहुंच चुकी है। गुरुग्राम और जम्मू में प्याज 60 रुपए किलो हो चुकी है। लखनऊ में भी 60 रुपए किलो तक प्याज की कीमत पहुंची है। तो लगातार अलग अलग जगहों में प्याज के दामों में बढ़ोतरी देखने को मिली है। लखनऊ की बात की जाए तो 60 रुपए किलो प्याज हो चुकी है। देशभर में प्याज के दामों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, जिससे लोग खासा परेशान है। गुरुग्राम में भी प्याज 60 रुपए किलो हो चुकी है।
कटौती तो हो ही रही है, जहाँ 1 किलो ले रहे थे वहाँ 100 ग्राम 50 ग्राम ले रहे हैं।
60 रुपये किलो।
कितना लेके गए?
ज़्यादा 250 ग्राम। <laughs> 2-3 किलो।
पहले कितना लेते थे? तो अभी क्या कटौती की है बनाने में?
कटौती की है, बस जितना बना उतना ले जा रहा है, अब रखने की हिम्मत नहीं है ना एक्स्ट्रा।
नहीं, प्याज तैयार कहाँ हुई है, तो पुरानी ही प्याज रखी हुई है जो 20 में बिक रही थी 60 में बिकने लगी भाई।
कस्टमर ने कटौती की है कुछ?
बिल्कुल कटौती की भाई, जब महंगा हो गया, जो 1 किलो लेता था पाव भर लेने लगा।
पहले 30 रुपये मिल रहा था, 25-30 रुपये।
अभी कितने में ले जा रहे हैं?
या 50 रुपये में।
सब्जी जो है 25-30 रुपए तक तो एक सीमा ठीक लगता है गरीब आदमी के लिए। अब ये थोड़ा कि 60 रुपया 70 रुपया मतलब जो है प्याज आदमी खरीदेगा तो बाकी चीजें क्या कैसे करेगा।
पहले कितने में लेके जाते थे?
अरे पहले 20-25 रुपया था, संतोषजनक मतलब स्थिति थी कि उससे आदमी कुछ कहता नहीं था, बोलता नहीं था। आज तो हर आदमी बोल रहा है।
प्याज में अभी मतलब बिक्री नहीं है, मंदी के मतलब समझिए कि पहले एक सप्ताह जो भाव था मार्केट में 48 47, अभी उस हिसाब से आमदनी भी ज़्यादा है और लोगों का उठान नहीं है, माल का उठान नहीं है, गाड़ी आकर गाड़ी का गाड़ी लगा हुआ रह रहा है, इसी कारण हम लोग भाव डाउन किए हैं।
प्याज का।
और फोन लाइन पर साजिद सैफी हमारे साथ संवाददाता जुड़ गए हैं। साजिद, हमने लोगों को यहां पर सुना, प्याज की कीमत में जो बढ़ोतरी हुई है उसको लेकर लोग परेशान हैं। लोग कह रहे हैं कि जो प्याज हम पहले 1 किलो खरीदते थे अब 250 खरीदकर ही गुजारा चलाना पड़ रहा है। आपके यहाँ पर किस तरह से लोगों का क्या कुछ कहना है बढ़ते दामों को लेकर?
ठीक, तो आपने जो एक केजी पहले प्याज खरीद रहे थे तो लोग, वो लोग अब 250 ग्राम में अपना गुजारा कर रहे हैं। और हम आपको बता दें कि बुलंदशहर की अगर बात करते हैं तो हिन्दी ख़बर की टीम ने ग्राउंड जीरो पर जाकर लोगों का और मार्केट का हाल जाना है।
बिल्कुल।
स्पष्ट तौर पर जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं महंगाई की मार झेल रहे हैं। प्याज की जो कीमतें हैं उन्होंने एकदम से आसमान छूना शुरू कर दिया है। अगर हम पहले की बात करते हैं तो जिन खरीदारी करने बाजार आए लोगों से हमारी बात हुई, उनका स्पष्ट तौर पर ये दावा था कि जो 15 से 20 रुपया किलो प्याज मार्केट में अभी तक मिल रही थी, उसकी कीमत अचानक से 50 से 60 रुपया किलो हो गई है।
हम्म
बुलंदशहर के मार्केट का जो हाल है वो बेहाल है और जो दुकानदार है उनका भी ये कहना है कि जो प्याज वो 1 क्विंटल 2 क्विंटल पहले बेच पा रहे थे तो अब वो सिमट कर 20 किलो 25 किलो महज रह गई है, क्योंकि महंगाई बढ़ने के कारण जो प्याज है वो किचन से कहीं ना कहीं गायब सी होती जा रही है।
हम्म
तो कहा यह जा सकता है नीतू के जो प्याज है वो कहीं ना कहीं रुला रही है।
बिल्कुल, और ऐसे में ये भी समझना होगा कि त्योहार का मौसम आ चुका है जहां पर अलग अलग पकवान बनते हैं। ऐसे में प्याज का जो इस्तेमाल है वो सबसे ज्यादा किया जाता है पकवानों में। इसको लेकर लोगों का क्या कुछ कहना है, क्योंकि त्योहार का मौसम शुरू हो गया है।
बिल्कुल ठीक कहा आपने कि जिस तरह से त्योहारों का ये मौसम है और पकवान की अगर हम बात नहीं भी करते, कोई भी ऐसी सब्जी, सलाद, कोई ऐसी चीज नहीं है जिससे प्याज को अलग रखा जा सके।
हम्म
तो कहीं ना कहीं प्याज का इस्तेमाल तो जनरल है, कॉमन है, ज्यादातर चीजों में प्याज का इस्तेमाल किया जाता है। तो महंगाई अचानक से बढ़ जाने से, जैसे कि मैंने बताया कि चिकन से प्याज जो है वो कहीं ना कहीं रसोई से गायब होती दिखाई दे रही है। तो लोग जो है उनके माथे पर जो पसीना है वो नहीं सूख रहा है। जैसे कि 15 से 20 रुपया किलो पहले उन्हें प्याज मिल जा रही थी, अब उसकी कीमत उन्हें 60 से 70 रुपया किलो तक अदा करनी पड़ रही है। इसे लेकर जो गृहिणी है वो काफी परेशान है। अब वो यहाँ बुलंदशहर के मार्केट की अगर बात करते हैं तो बाजार आई महिला थी, उनसे हमने बात की।
हम्म हम्म
स्पष्ट तौर पर महिलाओं की ओर से दावा किया गया कि कैसे वो रसोई चला पाएंगे अगर कीमतें कम नहीं होंगी और इस तरह से कीमतें और बढ़ती जाएंगी तो कहीं ना कहीं जो स्वाद है वो स्वाद वो प्याज का नहीं ले पाएंगी और उन्हें प्याज को सब्जियों से दूर रखना पड़ेगा।
हम्म हम्म
नीतू,
बिल्कुल साजिद, और आपने ग्राउंड रिपोर्ट का यहाँ पे जिक्र किया कि आप ग्राउंड रिपोर्ट से कवरेज भी करने गए थे, आपने लोगों से भी जाना। यहाँ पर व्यापारियों का क्या कुछ कहना है, जो मंडी में प्याज लेकर आ रहे हैं उनको किस रेट में मिल रहा है, उनको कितनी दिक्कतें हो रही हैं?
देखिए, जब बाजार में अचानक से कीमतें किसी भी सब्जी के आसमान छूना शुरू कर देती है नीतू, तो जो छोटे दुकानदार होते हैं ये समझा जा सकता है कि वो उस चीज से दूरी बना लेते हैं। छोटे दुकानदारों ने प्याज रखनी बंद कर दी है। अब आड़ती और अगर बड़े बड़े दुकानदारों की हम बात करते हैं तो जैसे कि मैंने थोड़ी ही देर पहले आपको बताया कि पहले 1 क्विंटल 2 क्विंटल जो लोग प्याज बेच पा रहे थे, अब महज वो 20 किलो 25 किलो प्याज बेच पा रहे हैं।
हम्म
तो कुल मिलाकर कहा जा सकता है नीतू के जो ये कीमतें बढ़ी है इसका असर पूरे बाजार और लोगों पर स्पष्ट तौर पर देखा जा सकता है।
हम्म हम्म बिल्कुल, असर तो बाजार पे भी पड़ रहा है और लोगों पर भी पड़ रहा है। साजिद, यहाँ पर एक चीज ये भी है कि दिल्ली की अगर बात की जाए, दिल्ली में भी प्याज के दामों में बढ़ोतरी देखने को मिली है। ऐसे में दिल्ली सरकार कह रही है कि हम कम कीमत पर प्याज बेचने की तैयारी में है, तो क्या वहां पर भी लोगों ने ऐसी उम्मीद कर रखी है कि यूपी सरकार भी इसी तरह से कुछ तैयारी करे ताकि प्याज के दामों में जो बढ़ोतरी हुई है वो दाम कम हो?
फिलहाल की अगर हम बात करते हैं तो लोगों से जब हमने बात की है तो इस तरह की कोई बात अभी सामने नहीं आई है, लेकिन ये अपेक्षाएं उम्मीदें सरकारों से लोगों की होती है और हमेशा ये उम्मीदें सरकारों से आमजन की लगी रहती है कि कीमतों को सरकार किसी तरह से कम कर पाए, जिस तरह से जो सब्जी का स्वाद है वो बेस्वाद ना हो जाए।
तो यहाँ पर लोगों ने जो उम्मीद की है और कहा है कि जल्द से जल्द दाम जो है वो घटे। बहुत बहुत शुक्रिया ये अपडेट हम तक पहुंचाने के लिए साजिद। तो बुलंदशहर से हमारे संवाददाता जुड़े हुए थे जो प्याज के दामों के बारे में बता रहे थे कि किस तरह से लोगों को परेशानी झेलनी पड़ रही है। जो प्याज पहले 1 किलो जो इस्तेमाल करते थे अब उन्हें 250 खरीद कर ही इसको काम चलाना पड़ रहा है। और एक बार फिर से हम अपने संवाददाता मनीष गुप्ता के पास रुख करेंगे। मनीष, किस तरह से मार्केट का हाल बना हुआ है, मार्केट में किस तरह से प्याज पहुंच रहे हैं, लोगों का क्या कुछ कहना है आगरा में?
आपको मैं बता दूं कि प्याज को ये जो सियासत है उत्तर प्रदेश का हो या देश की सियासत में हो, प्याज का एक अहम रोल होता है। हमें नहीं भूलना चाहिए कि यूपीए की सरकार में एक बार प्याज ने जब आसमान की कीमतों को छुआ था तो उस समय उसका खामियाजा भी सरकारों को भुगतना पड़ा था। यही हालत थी कि दिल्ली में भी सरकार का सत्ता परिवर्तन भी हम लोग देख चुके हैं।
बिल्कुल।
तो उत्तर प्रदेश की अगर मैं बात करूं, खास करके आगरा की मैं बात करूं, आगरा की मंडियों में जो प्याज खुदरा मूल्य जो है उसका वो 70 से 80 रुपए प्रति किलो मिल रहा है। थोक व्यापारी हैं, उनका कहना है कि नासिक जो सबसे बड़ी मंडी है वहां से प्याज की आवक यकायक कम हो गई है, जिसकी वजह से प्याज की जो कीमतें हैं वो आसमान को छू रही हैं। आपको मैं बताऊं, आम आदमी की थाली से प्याज पूरी तरह से गायब हो गई है। जो आम आदमी 1 किलो या 2 किलो प्याज लिया करता था, अब वो 250 ग्राम या आधी किलो से अपना काम चला रहा है।
बिल्कुल।
इसके साथ ही ये भी बता दूं कि प्याज की कीमतों ने उसकी गृहस्थी का जो सिस्टम होता है, जो पूरा एक बजट होता है, वो गड़बड़ा दिया है। लोगों का कहना यह है कि आने वाले दिनों में चाहे किसी का कोई फंक्शन होता है या कोई बात होती है तो प्याज आजकल की जो परिवेश में एक अहम रोल रखती है। लेकिन जिस तरीके से दिल्ली की सरकारों ने जिस तरीके से ये ऐलान किया है कि प्याज को वो सस्ती दरों पर आप बेचेगी, उससे निश्चित तौर पर उत्तर प्रदेश हो या अन्य कोई राज्य हो, उन पर एक तरह से दबाव बढ़ गया है। जन आकांक्षाएं इस बात को लेकर बढ़ गई है कि किस तरीके से प्याज की कीमतों को कंट्रोल किया जाए, आम आदमी की थाली से प्याज को गायब होने से बचाया जाए। जी।
बिल्कुल मनीष, बहुत बहुत शुक्रिया ये अपडेट हम तक पहुंचाने के लिए। तो ना सिर्फ रसोई घर में ये हाल बना हुआ है बल्कि मार्केट में भी बड़ी मंडियों की बात की जाए तो जहां पहले 250 ट्रक आते थे अब मुश्किल से 50 से 70 ट्रक आते हैं ट्रक मंडियों में भी। तो ऐसा हाल मार्केट में भी बना हुआ है, व्यापारियों में भी परेशानी देखने को मिल रही है प्याज के दाम में बढ़ोतरी को लेकर। इसके साथ ही साथ जो आम जनजीवन है वो भी परेशान हो रहे हैं जो हर दिन इसका इस्तेमाल करते हैं।
तो हर जगह देख रहे हैं कि प्याज के दाम में बढ़ोतरी हो रही है। वाराणसी भी आपको लिए चलते हैं, हमारे संवाददाता विनय सिंह हमारे साथ जुड़े हुए हैं फोन लाइन पर, उनसे भी जानते हैं कि वाराणसी के लोगों का क्या कुछ कहना है प्याज के दाम में बढ़ोतरी को लेकर। विनय।
कीमतों को लेकर तो वाराणसी पूर्वांचल की सबसे बड़ी मंडी है और यहाँ जो है प्याज की कीमतों में 10 रुपए प्रतिदिन के रफ्तार से प्याज की कीमत बढ़ रही है, जिससे आम लोगों का जो है बड़ी समस्या हो जा रही है कि वहीं एक तरफ सेब की कीमत जो है 50 से 60 रुपए और प्याज की कीमत 60 से 70 रुपए पहुंच गई है, जिससे लोगों का जीना मुहाल होता जा रहा है। लोग परेशान हो चुके हैं प्याज को लेकर और जिस तरह से ये प्याज के रेट बढ़ रहे हैं उससे लोगों के अंदर जो है काफी आक्रोश भी है कि प्याज के दाम आखिर ऐसा क्यों बढ़ रहे हैं। तो इसको लेकर यहाँ जो वाराणसी में जो पूर्वांचल के आसपास के जिले हैं वहां भी इसका असर देखा जा रहा है, क्योंकि पूर्वांचल को पूरा वाराणसी की मंडी ही कवर करती है। तो वाराणसी में एक प्रतिदिन जो है 10 रुपए के हिसाब से ये प्याज की कीमत बढ़ रहे हैं, जिससे लोग काफी परेशान नजर आ रहे हैं।
तो लोग काफी परेशान नजर आ रहे हैं। वाराणसी में भी यही हाल देखने को मिला। बहुत बहुत शुक्रिया विनय ये अपडेट हम तक पहुंचाने के लिए। तो अलग अलग जगहों पर प्याज जो है वो रुला रहा है। प्याज की जो दाम में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, इससे रसोई घर का जो तड़का है वो तड़का कम नजर आ रहा है, जो स्वाद है वो कम हो चुका है। लगातार लोग यही कह रहे हैं कि जहां पहले ज्यादा इस्तेमाल करते थे प्याज, अब कम, यानी कि काम चलाऊ ही इस्तेमाल किया जा रहा है प्याज को। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ इस बार और इस साल ही प्याज के दाम में बढ़ोतरी देखने को मिली है, हर साल इसी तरह से स्थिति देखने को मिलती है इस त्योहार के मौसम में जब प्याज के दाम बढ़ जाते हैं और इसी तरह से लोगों को इस परेशानी से जूझना पड़ता है। और लोगों का यही कहना है कि अब जो दाम बढ़े हैं इस दाम को सरकार कम करे, इसके लिए भी सरकार तैयारी करे कि प्याज के दाम जो है जल्द से जल्द कम किए जाएं, क्योंकि अलग अलग जगहों पर प्याज के दाम जो है वो 50 रुपए से ऊपर उठ चुके हैं। दिल्ली की बात की जाए तो 60 रुपए तक प्याज की कीमत पहुंच चुकी है। दिल्ली सरकार कह रही है कि प्याज की कीमतों को कम करने की हम तैयारी कर रहे हैं। जो प्याज 60 रुपए किलो तक पहुंच गई है उसको हम 24 रुपए किलो करने की तैयारी कर रहे हैं और लोगों तक पहुंचाएंगे। ऐसे में जो अलग अलग राज्य के लोग हैं उन्होंने भी अपनी सरकारों से उम्मीद लगाई हुई है कि यहां पर भी प्याज के जो दाम बढ़े हुए हैं उसको कम किया जाए, इसकी कोई ना कोई तैयारी की जाए। मुंबई में 80 रुपए प्याज की कीमत पहुंच चुकी है।
घंटी का बटन दबाइए और हिन्दी ख़बर से जुड़ जाइए।